नमस्कार and welcome you world affairs. मैं prashant dhawan. Now recently आपने सुना होगा कि चाइना की मिलिट्री मीटिंग से एक एक्सप्लोसिव ऑडियो रिलीज हुई है। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है explosive audio leak details China plan to invade Taiwan. इस पर बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं कि ये जो लीक्ड ऑडियो है ये पहली बार हमको बता रही है कि चाइना जेन्युइनली अंदर से प्रिपेयर कर रहा है ताइवान पे अटैक की। ये बस कुछ ऐसा नहीं है कि कभी-कभी चाइना का ग्लोबल टाइम्स कुछ आर्टिकल पब्लिश कर देता है। China is genuinely preparing for war. और इसके बारे में जो ये लीक्ड ऑडियो है इसके बारे में जो चाइना में पैदा हुए जर्नलिस्ट थे जो आज के समय यूरोप या फिर यूएस में रह रहे हैं, इन्होंने बताया है। यहाँ पर आप देख पाओगे ट्वीट है जेनिफर जंग की, ये कह रही है कि वॉर मोबिलाइजेशन मीटिंग हुई थी of the People's Liberation Army और इस मीटिंग का इन्होंने नाम रखा है D Y twenty twenty two event. D Y का मतलब होता है डोंग युआन, इसका ट्रांसलेशन हो गया इंग्लिश लैंग्वेज में मोबिलाइजेशन, अपनी जो भी सेना है उसको इकट्ठा करना एक बड़े असॉल्ट के लिए। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, इन लोगों को एक प्लेज भी मिल गई। बेसिकली क्या था कि जिन लोगों को ये जो मीटिंग है इस पे बुलाया गया था उनसे एक कॉन्फिडेंशियलिटी एग्रीमेंट साइन करवाया गया कि अगर आपने इस एग्रीमेंट को तोड़ा और इस मीटिंग के बारे में कभी बाहर के मीडिया को बता दिया तो सीधा इसकी सज़ा आपको मिलेगी मौत। बट कोई ना कोई यहाँ पर बहादुर आदमी रहा होगा जिसने चुपचाप यहाँ पर सारी जो मीटिंग है इसको रिकॉर्ड कर लिया। एक घंटे की मीटिंग है, इसको रिकॉर्ड कर लिया, ऑडियो बाहर रिलीज कर दी और ये सब जो इमेजेस है कॉन्फिडेंशियल एग्रीमेंट की ये भी यहाँ पर लीक कर दी है। और मैं आपको ये बता दूं कि इतिहास में ऐसा कभी भी नहीं हुआ। Never in the history of Chinese Communist Party has an audio from top classified meeting been captured in real time and sent to the United States. अब तो खैर यूएस क्या सारी दुनिया दे चुकी है इस ऑडियो को। And this is quite worrying. ये काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक बात है कि शी जिनपिंग जेन्युइनली प्रिपेयर कर रहे हैं ताइवान पर एक वॉर के लिए। ना यहाँ पे हो सकता है कि आप मुझसे ये पूछे कि रिसेंटली ही तो जो बाइडन ने ये कहा था कि अगर ताइवान पे अटैक हो गया तो हम मिलिटरीली इंटरवेंशन करेंगे, तब भी चाइना ऐसी मीटिंग्स कर रहा है। तो डिस्कस करते हैं यहाँ पर हुआ क्या है, जो बाइडन ने रिसेंटली कहा क्या, उसके बाद यूएस गवर्नमेंट ने कैसे उसको कवर अप किया, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि international day of biological diversity ये हर साल हम किस तारीख को ऑब्जर्व करते हैं? यूएन डेजिग्नेटेड डे है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये है। यहाँ पे आपके सामने ऑप्शंस, कमेंट सेक्शन में करिए आंसर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। ओके, तो I am sure recently आपने ये आर्टिकल देखे होंगे कि बाइडन ने यहाँ पर ये कह दिया कि हम बिल्कुल ताइवान को डिफेंड करेंगे, अगर कल को चाइना ने अटैक कर दिया ताइवान को तो हम मिलिटरीली इंटरवेंशन करेंगे। मगर बाइडन ने जैसे ही ये स्टेटमेंट दी, इमीडिएटली यूएस गवर्नमेंट ने अपने ही प्रेसिडेंट को करेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। यूएस गवर्नमेंट क्या बोलो, इनके मीडिया ने ही खुद बोलना स्टार्ट कर दिया कि जी जो बाइडन ने थोड़ा सा ये बढ़ चढ़ के बात बोल दी है, जो बाइडन मिसपोक। यहाँ पर आप देख पाओगे ब्लूमबर्ग का आर्टिकल है, ये लोग कह रहे हैं कि हमारे जो प्रेसिडेंट है ही मिसस्पोक ऑन ताइवान। ऐसा कुछ नहीं है कि हम लोग मिलिटरीली ताइवान को डिफेंड करने के लिए आएंगे, हाँ हम ताइवान की हेल्प करेंगे, मगर यूएस मिलिट्री खुद यहाँ पर नहीं आएगी। यूएसए की जो पॉलिसी है ताइवान को लेकर ये अभी भी अनचेंज्ड है। ये यूएस ने कैटेगोरिकली कहा क्योंकि चाइना बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया था बाइडन की ये स्टेटमेंट सुन के। चाइना ने कैटेगोरिकली कह दिया कि US will be flirting with danger अगर ये लोग ओपनली एक मिलिट्री कमिटमेंट कर देते हैं ताइवान की प्रोटेक्शन को लेकर। और ये सब यहाँ पर जो भी हुआ है ये देखकर मैं जेन्युइनली कह सकता हूँ कि जब ताइवान पे अटैक होगा तब पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है कि यूएस मिलिटरीली ताइवान को डिफेंड करने के लिए आए, क्योंकि कहीं ना कहीं यूएस गवर्नमेंट में, इनके एडमिनिस्ट्रेशन में, इवन इनके जो बिजनेसेस हैं वहाँ पर डर बहुत ज़्यादा है कि चाइना से वॉर ना स्टार्ट हो जाए हमारी। हम ये नहीं चाहते क्योंकि economically that will be disastrous for USA. अभी रिसेंटली आप अगर देखो तो ताइवान ने फिर से कोशिश करी कि डब्ल्यू एच ओ में, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में ताइवान को एक प्रॉपर सीट मिल जाए। चाइना ने फिर से इसको ब्लॉक कर दिया। ये बिल्कुल आज की बात है, W H O meet refuses to admit Taiwan amid China pressure. ये न्यूज़ मैं जब ऑब्जर्व कर रहा था मुझे बहुत दुख हुआ, क्योंकि मैं एक्चुअली इस पूरी न्यूज़ को फॉलो कर रहा हूँ एक महीने से। अप्रैल के महीने में मुझे याद है कि यूएसए ने एक बिल पास किया था। उस बिल में ये लिखा था कि यूएस की सरकार ताइवान की जो बिड है डब्ल्यू एच ओ की सीट के लिए उसको सपोर्ट करेगी। और इवन दो यूएसए ने ये बिल पास कर दिया, मगर जब बात आई पुश करने की तो यूएस भी काफी हद तक चुप हो गया, क्योंकि चाइना का प्रेशर यहाँ पे बहुत ज्यादा था। तो कहीं ना कहीं देखिए यूएस डिफेंसिव मोड पे आ रहा है और इसका रीजन भी है। रशिया ने जो कर दिया यूक्रेन के साथ और उसके बाद जो यूएसए ने बला के सैंक्शन लगा दिया रशिया पर, इसके बाद यूएस कहीं से भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा चाइना पर भी सिमिलर टाइप के सैंक्शन लगाना। और ये बात चाइना जानता है। रिसेंटली इस पर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था द इकोनॉमिस्ट का। इन लोगों ने यहाँ पर यह कहा है कि क्या वेस्टर्न कंट्रीज चाइना को पनिश कर सकती है, चाइना पर सैंक्शन लगा सकती है जिस तरीके से रशिया पर सैंक्शन लगाए थे। मैं आपको बता दूं इसके चांसेस बहुत बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि कैसे करेंगे आप ये सब। Already inflation all time high पर पहुंच चुकी है। इवन तो रशिया मैक्सिमम क्या एक्सपोर्ट करता था, नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल। उसके अलावा रशिया की कोई खास इंडस्ट्री तो थी नहीं, मगर चाइना तो आज भी वर्ल्ड फैक्ट्री है। इवन दो डाइवर्सिफिकेशन अब धीरे धीरे हो रही है, इंडिया में प्रोडक्शन कर रहा है एप्पल, कई जो यूएस की कंपनीज हैं ये वियतनाम, इंडोनेशिया में शिफ्ट हो रही हैं। मगर आज भी आप अगर देखो तो जो top of the line US companies हैं जैसे कि टेस्ला हो गई या फिर वेरियस और यूएस कंपनीज हैं, ये लोग मैन्युफैक्चर चाइना में ही करती है और काफ़ी जो यूएस कंपनीज हैं ये डिपेंड भी करती है चाइना पर अपने एक्सपोर्ट्स के लिए। अचानक अगर मान लो चाइना पर सैंक्शन लग गए, by God that will be an economic disaster for the entire world. कोई बड़ी बात नहीं है, रातों रात दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स ऐसे क्रैश करे जैसा क्रैश हो सकता है कि आपने कभी देखा ना हो, और उसके बाद इन्फ्लेशन ऐसे रिकॉर्ड लेवल पर पहुंच जाए जो शायद ह्यूमन हिस्ट्री में हमने कभी देखा नहीं था। तो ये बात चाइना जानता है।
अगर मान लीजिए रशिया ने यूक्रेन पे अटैक ना किया होता तो डेफिनेटली एक ऐसा सिनेरियो बना होता कि वेस्टर्न कंट्रीज एक बार को चाइना पर सैंक्शन लगाने की सोचती, मगर रशिया पे ऑलरेडी सैंक्शन लग चुके हैं, फिर चाइना को भी आइसोलेट करना it will become very difficult. China ये बात जानता है और इसलिए हम देख रहे हैं कि अब चाइना ने ओपनली मिलिट्री एक्सरसाइज करनी स्टार्ट कर दी है कि कैसे ये लोग जापान के जो प्लेन है इनको शूट डाउन करेंगे अगर ये प्लेन ताइवान की सहायता में आए, ये लोग ताइवान को कैसे अटैक करेंगे। रिसेंट जो इनकी मीटिंग थी, जो वैसे मैं आपको अगर सुनाऊंगा तो मैंड्रिन में लोग बात कर रहे हैं, कुछ ऐसा नहीं है कि आप समझ पाएंगे। बेसिकली मैंड्रिन में एक घंटे तक चाइनीज ऑफिसर्स बात कर रहे हैं, उसमें ये डिस्कस किया जा रहा है कि इनिशियली एक लाख चालीस हज़ार सोल्जर्स भेजेंगे, उसके बाद दो लाख सोल्जर्स, धीरे धीरे जो प्रेशर है ये ऐड करते रहेंगे, माउंट करते रहेंगे अनटिल ताइवान सरेंडर्स। तो ये एक बहुत ही बड़ा कंसर्न है रीजन के लिए और मेरा ये मानना है कि एटलीस्ट अभी भी टाइम है हमारे पास कि ताइवान को हम प्रॉपरली आर्म करें, ताइवान को इतने वेपन्स प्रोवाइड करें कि एटलीस्ट ताइवान खुद को डिफेंड कर पाए। चाइना भी एक बार को सोचे कि ताइवान पे अटैक करते करते इसको कब्जाने के पूरे प्रोसेस में इनका इतना नुकसान ना हो जाए कि ये कंट्री कई सालों पीछे चली जाए। और ये इंश्योर करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जिस टाइप के पैकेजेस आज के समय यूक्रेन को मिल रहे हैं, फॉर एग्जांपल यूएस ने ये डिसाइड किया है कि ये लोग 40 बिलियन डॉलर देंगे यूक्रेन की मिलिट्री को, मतलब एक सीपैक आप अगर मान लो, सीपैक इन्होंने पकड़ा दिया यूक्रेन को रातों रात कि ये लो पैसा, रॉ हार्ड कैश, इसके आपको वेपन्स मिलेंगे, आपको एमुनेशन मिलेगा, जितने रशियंस हो सकता है आप मारिए। तो ये सब जो यूएस अब कर रहा है यूक्रेन के बहुत सारे लॉसेस के बाद, ताइवान के लिए हमको पहले ही करना होगा। Taiwan must be prepared properly, नहीं तो अगर चाइना ताइवान पर आराम से कब्जा कर लेता है तो उसके बाद चाइना को पुश बैक करना एशिया में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ। The International Day for Biological Diversity ये हम ऑब्जर्व करते हैं हर साल किस तारीख को, तो सही उत्तर इसका हो गया option option A is the right answer. 22 मई को हर साल हम ऑब्जर्व करते हैं International Day for Biodiversity. Very important for exam perspective, इसको याद रखना। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे I I T, JEE, NEET, bank, SSC, UPSC, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, क्लिक करिए यूपीएससी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक कोर्स जिसमें आपको हैवी सेविंग होती है अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। मान लीजिए अगर आपके पास अभी है एक दो साल का टाइम, आराम से आप 2024-25 में यूपीएससी का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो जो 24 महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे अगर आप कोड यूज़ करते हो PD10 तो प्राइसेस गिरने यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.